Everyone, this is Professor MH और आज के इस वीडियो में we will discuss the lecture number 2 Financial Accounting subject TYBCOM TYBAF। हम लोग ने स्टार्ट किया था Internal Reconstruction, इसका बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था हम लोग ने लेक्चर 1 के अंदर। अभी तक आपने वो लेक्चर 1 नहीं देखा है तो आप पहले वो जाके देख लीजिए, तो आपको समझ में आ जाएगा कि Internal Reconstruction का मतलब क्या होता है। और इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे कि कौन से टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और उसको सॉल्व करने का Logic क्या है। ओके, तो Internal Reconstruction का basic introduction lecture number 1, ये हमारा जो स्टार्ट हुआ है that is lecture number 2, types of question and logic to solve practical question. तो स्टार्ट करते हैं, फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे इसका प्रैक्टिकल। तो सबसे पहला जो टाइप ऑफ क्वेश्चंस है वो तीन टाइप का क्वेश्चंस आएगा। कौन सा? पहला जर्नल एंट्रीज आ सकती है, कैपिटल रिडक्शन बनाने आ, आ सकता है अकाउंट, और थर्ड वन बैलेंस शीट। तो याद रखना है कि जर्नल एंट्री अगर आपको पूछा गया है तो कैपिटल रिडक्शन बनाना कंपलसरी है, लेकिन रफ में बनाने का। अगर आपको सिर्फ कैपिटल रिडक्शन बनाना, बनाने बोला है तो आपको जर्नल एंट्री बनानी पड़ेगी, वो भी रफ में, क्योंकि मार्क्स जो अलॉट होगा वो इसके ऊपर होगा, लेकिन ये तब तक नहीं बन सकता जब तक आपको जर्नल एंट्री नहीं आती है। हाँ, अगर यू आर कॉन्फिडेंट इनफ कि भाई मैं जर्नल एंट्री मैनुअली पास कर सकता हूँ, मेंटली मैं माइंड में फिट कर सकता हूँ, तो आप बना सकते हो। लेकिन एडवाइस इज़ कि जर्नल एंट्री आई तो इट्स ओके, कैपिटल रिडक्शन को रफ में बनाने का, कैपिटल रिडक्शन पूछा तो कैपिटल रिडक्शन को अच्छे से बनाने का, जर्नल एंट्री को रफ में बनाने का। ठीक है, दोनों में से 1 पूछा तो भी 2 बनेगा, 2 पूछा तो भी 1 बनेगा, मतलब ये दोनों बनते हैं साथ में, चाहे आपको जर्नल एंट्री पूछा जाए चाहे आपको कैपिटल रिडक्शन। तो याद रखना ये दोनों भाई बहन हैं, ये दोनों साथ में ही रहते हैं। ओके, अब आता है थर्ड, इनका सौतेला भाई बैलेंस शीट। बैलेंस शीट अगर आपको पूछा तो वो सौतेला है, वो इसको भी इफेक्ट करेगा और इसको भी इफेक्ट करेगा। मतलब बैलेंस शीट आप तब तक नहीं बना सकते जब तक जर्नल एंट्री नहीं बनेगी, कैपिटल रिडक्शन नहीं बनेगा और फिर बैलेंस शीट बनेगी। तो याद रखना अगर सिर्फ बैलेंस शीट पूछा है, हाँ ये इस टाइप का क्वेश्चन जो है ये बहुत रेयर आता है कि भाई सिर्फ बैलेंस शीट पूछा है, तो याद रखना पूरा फोकस हम लोग को बैलेंस शीट बनाने पे लगाना पड़ेगा। लेकिन बैलेंस शीट तब तक नहीं बनेगी जब तक जर्नल एंट्री नहीं आएगी, कैपिटल रिडक्शन नहीं आएगा, तब तक आप बैलेंस शीट नहीं बना सकते। तो सबसे पहले जर्नल एंट्री बनती है, फिर कैपिटल रिडक्शन, फिर बैलेंस शीट। ठीक है, तो होप हम लोग देखते हैं कि ऐसे टाइप का क्वेश्चन आया जिसमें सिर्फ बैलेंस शीट पूछा गया। हाँ, तीनों पूछा गया है तो तीनों बनाना है, उस टाइप का क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। लेटेस्ट जो बोर्ड में आया है वो पहले देखेंगे। ठीक है, तो ये तीन टाइप का क्वेश्चन आता है, आपको ध्यान में रखना है, journal entry, capital reduction, balance sheet. Okay, अब हम लोग देखते हैं इसका Logic.
कि कैसे, अब जर्नल एंट्री पता है आपको, जर्नल एंट्री आपको याद नहीं रहती, हमें भी याद नहीं रहती, तो इसका लॉजिक क्या है, लॉजिक से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे इसी टाइप के क्वेश्चन को, ठीक है। अनऑफिशियल तरीके से मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग को क्या याद रखना है, सबसे पहला एसेट शोज डेबिट बैलेंस, ये याद रखना है। एसेट शोज, जितने भी एसेट वो डेबिट होते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये बैलेंस शीट है, दिख रहा है बैलेंस शीट, ये एसेट्स है और ये लायबिलिटी है, ये लायबिलिटी, ये एसेट, बराबर। तो ये जो एसेट होता है ना, ये हमेशा क्या होता है, डेबिट होता है, और ये जो लायबिलिटी होती है ना, ये हमेशा क्या होती है, क्रेडिट। तो देखो second point, liability show credit, तो इतना याद रख सकते हो। Assets always shows debit, liability always shows credit. Asset debit, liability credit, liability credit, asset debit, इतना याद रखना है, ये इतना याद रहेगा, एकदम सिंपल है। दो पॉइंट हो गए। तीसरा पॉइंट बोला है एनी इंक्रीज, जिसको हम लोग अप बोलते हैं, सेम इफेक्ट। एनी डिक्रीज, जिसको हम लोग बोलते हैं डाउन, क्योंकि इंक्रीज डिक्रीज दोनों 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 सुनने में है ना एक जैसा लगता है, इंक्रीज डिक्रीज, तो आपको क्या बोलना है, अप और डाउन। अप है तो सेम इफेक्ट, अपोजिट है, डाउन है तो अपोजिट इफेक्ट। मतलब अगर आपने डेबिट का कोई आइटम लिया है और उसको इंक्रीज करना है तो डेबिट ही करने का, ठीक है। कोई क्रेडिट का आइटम है उसको अप करना है तो क्रेडिट ही करने का। तो एग्जाम्पल के तौर पे ये जो बैलेंस शीट थी, अब इसमें फिक्स्ड एसेट्स है, इसको एक लाख से बढ़ाना है तो डेबिट है ना, तो डेबिट ही करना पड़ेगा। तो डेबिट को इंक्रीज करने के लिए डेबिट, अगर बैंक लोन है, बैंक लोन का डेढ़ लाख है और पचास हज़ार बढ़ाना है तो ये क्रेडिट है, तो क्रेडिट को बढ़ाने के लिए फिर क्रेडिट करना पड़ेगा। तो बोलने का मतलब ये है कि कोई भी चीज़ को अप करना है तो सेम इफेक्ट पास करो, अप करना है तो सेम इफेक्ट, तो डेबिट का डेबिट पास करो, क्रेडिट का क्रेडिट पास करो। लेकिन अगर डाउन करना है ना कोई भी चीज़ को तो अपोजिट पास करो, डेबिट को क्रेडिट, क्रेडिट को डेबिट, ठीक है। ये सिंपल लॉजिक आप प्रैक्टिकल लाइफ में भी देख सकते हैं। जैसे पानी का बॉटल है, वो आधा भरा है, आधा फिल है, आधा एम्प्टी है, तो आप उसको बढ़ाएंगे, मतलब उसको फुल करेंगे, तो इंक्रीज ही करना रहेगा ना उसको, तो क्या करने का, सेम इफेक्ट, पानी डालो उसके अंदर तो और पानी डालने का, तो डेबिट को डेबिट। अगर वही बॉटल पेट्रोल की होगी तो उसमें पानी डाल सकते क्या, नहीं, तो उसमें पेट्रोल डालना पड़ेगा तो इंक्रीज, राइट। तो इंक्रीज के लिए सेम इफेक्ट, आ रही है बात समझ में, इंक्रीज के लिए सेम इफेक्ट, डिक्रीज के लिए अपोजिट इफेक्ट, ओके। तो डेबिट को डेबिट करना, सेम इफेक्ट के लिए डेबिट को डेबिट, क्रेडिट को क्रेडिट, अपोजिट के लिए डेबिट को क्रेडिट, क्रेडिट को डेबिट, ओके। और याद रखना ये लायबिलिटी क्रेडिट होता है, एसेट डेबिट होता है, ठीक है। ये चार पॉइंट हो गया, समझ में आया इतना पार्ट। बस ये याद रखना है आपको, जब जर्नल एंट्री करेंगे ना तो आपको बहुत ईजी लगेगा ये, इसलिए ध्यान में रखना है। फिर बोला है एक वर्ड आएंगे टू, एक वर्ड आएगा टू और एक आएगा बाय।
सबसे कॉम्प्लिकेटेड जो है ना यही है, ये दो समझना है। टू मतलब इतना सिर्फ याद रखो वहाँ तक, और इसमें इफेक्ट का डिफरेंस आएगा, डिफरेंस का इफेक्ट आएगा, सॉरी, ठीक है। और उतने से बोलेंगे ना सेम अमाउंट इफेक्ट, ठीक है, सिर्फ इतना याद रखो। टू मतलब वहाँ तक डिफरेंस का इफेक्ट आएगा और बाय मतलब उतने से सेम अमाउंट का इफेक्ट आएगा, सिर्फ ये याद रखना है। रट्टा भी हो जाएगा तो चलेगा, लेकिन जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो आपको बहुत हेल्प करेगा। तो टू मीन्स वहाँ तक। लॉजिक क्या है, अभी मानसून है तो हम लोग कहाँ जाते हैं, घूमने जाते हैं, हिल पे जाते हैं, ट्रैकिंग करते हैं, राइट। तो we are going to, to बोलते हैं ना, we are going to this place that place, right. तो टू मीन्स वहाँ तक, हम लोग वहाँ तक जा रहे हैं, टू। और बाय मतलब कोई भी चीज़ को बोलते हैं ना बाय, ये बॉटल है उसको हाफ कर दो, बाय 50%, बाय 20%, तो बाय का मतलब क्या होता है, उतने से, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंग्लिश टाइप में है तो याद रखना। तो बाय बोलेंगे तो सेम अमाउंट का इफेक्ट आएगा, टू बोलेंगे तो डिफरेंस का इफेक्ट आएगा। थोड़ा सा ऑड लगेगा आपको ये, लेकिन ये जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है, कुछ वर्ड्स आएंगे आपके, अ, क्वेश्चन में, वेव करके आएगा वर्ड, राइट ऑफ आएगा, रेमिशन आएगा, फॉरगो आएगा। इन सभी वर्ड का मतलब होता है हटा दो। हटा दो मतलब डाउन कर दो, हटा दो मतलब डाउन करो, डिक्रीज करो, याद रखना है। Waive, write off, remission, forgo, waive, write off, remission, forgo, इसका मतलब है हटा दो, हटा दो मतलब डाउन। तो अगर मैं डेबिट को हटाऊं, डेबिट को हटाऊं तो क्या करना पड़ेगा, डाउन करना पड़ेगा, तो क्या करने का, क्रेडिट। अगर मैं क्रेडिट को हटाऊं तो डाउन करना रहेगा, तो क्या करने का, डेबिट। तो इसमें अपोजिट जाने का, डेबिट को क्रेडिट करने का और क्रेडिट को डेबिट करने का, ठीक है। वो बताएंगे जब प्रैक्टिकल होगा तो समझ में आएगा। अभी सिर्फ ऐसा याद रखो, जो बता रहा हूँ वो थोड़ा दिमाग में फिट रहे, ठीक है। इसलिए इसको अलग से बनाया 10 मिनट का, एक बार गो थ्रू करेंगे फिर प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो ये वेव हो गया, राइट ऑफ हो गया, remission, forgo, waive, write off, remission, forgo, waive, write off, remission, forgo का मतलब है हटा दो, हटा दो मतलब डाउन। नेक्स्ट, ये आपने इलेवेंथ में किया था, whenever money comes in debit what comes in, credit what goes out, है ना। पैसा आएगा डेबिट करने का कैश बैंक को, पैसा जाएगा तो टू कैश बैंक मतलब क्रेडिट करने का। पता है ना जनरल एंट्री कैसे होती है, कोई भी अकाउंट होएगा वो डेबिट होएगा ऊपर लिखते हैं और क्रेडिट को टू से लिखते हैं, है ना। तो whenever money comes in तो बैंक अकाउंट डेबिट, और when ever money goes out तो उसको क्रेडिट करेंगे, टू से लिखेंगे, ठीक है। हो गया 9 पॉइंट, और 2 पॉइंट है बस। फिर क्या है, इनटेंजिबल एसेट्स और fictitious asset written off. Written off का मतलब क्या होता है अभी बताया, हटा दो, हटा दो मतलब डाउन कर दो, ठीक है। तो whether given in the question, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन में इनटेंजिबल एसेट और फिक्टिशियस एसेट्स के बारे में बोला जाए या नहीं बोला जाए, बोला है तो हटाना ही है, नहीं बोला है तो भी हटाना है, याद रखना ये। एग्जाम में चाहे बोले या ना बोले, एडजस्टमेंट दिए या ना दे, आपको इनटेंजिबल और फिक्टिशियस को हटाना है। Logic क्या है, अभी बताया था, internal reconstruction loss making company है, loss making company already loss बना रही है, तो उनको इंटेंजिबल एसेट की ज़रूरत नहीं है, उनको टेंजिबल एसेट की ज़रूरत है जो उनको पैसा जनरेट करके दे। तो इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए हटा देते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं। इंटेंजिबल में आपको पता है आपका फेवरेट गुडविल है, पेटेंट है, कॉपीराइट है, ट्रेडमार्क है, नो how है। मिसलेनियस फिक्टिशियस में क्या है, मिसलेनियस एक्सपेंस कभी कभी एसेट साइड में, ये दोनों एसेट साइड में ही मिलेंगे आपको। हाँ, लाइबिलिटी में मत ढूंढना, ये सब एसेट में ही होंगे। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस लिख के आता है, share issue expense, discount on issue, profit and loss कभी कभी आता है। तो इनको क्या है, हटा देना है, चाहे क्वेश्चन में बोला जाए या ना बोला जाए। और लास्ट पॉइंट, एनी इंक्रीज और डिक्रीज, कोई भी इंक्रीज डिक्रीज अप डाउन हुआ उसको आपको एडजस्ट करना पड़ेगा एक ही अकाउंट से, और उस अकाउंट का नाम है कैपिटल रिडक्शन अकाउंट। तो उसको देखेंगे हम लोग कि कैसे एडजस्ट करेंगे, लेकिन याद रखना एग्जाम में कोई भी अप और डाउन होगा हम लोग उसको एडजस्ट करेंगे किससे, किससे करेंगे, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट। तो ये 10-11 पॉइंट है, वैसे 10-11 नहीं है क्योंकि देखो ना एसेट लाइबिलिटी ये एक पॉइंट हो गया, ये वाला सेकंड पॉइंट हो गया, ये वाला थर्ड पॉइंट हो गया, ये फोर्थ हो गया, ये फिफ्थ हो गया, ये सिक्स्थ हो गया, ये सेवन, सात पॉइंट है। अगर ये सात पॉइंट आपने देख लिया ना तो कोई भी क्वेश्चन है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का, कोई भी लेवल हो, बीकॉम हो, बैफ हो, आईपीसीसी हो, आप 99% पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, अनऑफिशियल तरीके से बताएं, ठीक है। तो इसको एक दो बार गो थ्रू करो, 10 मिनट का है, तो एक बार दिमाग में फिट होगा तो आप इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन इजीली कर पाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में we will solve practical question और जो लेटेस्ट आया है वो हम लोग सॉल्व करेंगे। तो जस्ट गो थ्रू इट, कुछ डाउट आएगा तो कमेंट करके बता सकते हैं, and please like and subscribe for more videos. Thank you.